हाई अलो विल्काम आई यूडूब चैनल अकूगैन तक पर सभी हमारे चैंपियंस बढ़िया होंगे और अच्छे होंगे जैसे हमने आपका एक न्यू टॉपिक स्टार्ट किया था टेंस तो हम टेंस के बारे में यहाँ पर आपसे वेसिक लेक्चर नमबर वन में आपसे ब लेक्चर नमबर वन में बेसिक पूरी डीटेल आपको मैंने वहाँ पर दे दी थी ठीक है तो आज अपना जो लेक्चर शेकेंड नमबर टेंस का होने जा रहा है इसमें हम अब बात करेंगे टेंस चैप्टर से रिलेटेड जो हमारे जितने भी कॉंसेप्ट आपके बन रह पहले मैं टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आपको वाम अप करना जरूरी है क्योंकि टॉपिक में आपको मैं जब रूची पैदा करूंगा यहां पर आपको टॉपिक यहां पर समझ में आएगा तो पहले हम थोड़ा यहां पर बेसिक फटा-फट वाम अप करते हैं फि वर्व को हमने दो पार्ट में बाटा था कॉन-कॉन सी पार्ट में फटा-फट हमारे दोस्तों मारे कमेंट बॉक्स में फटा-फट टाइप करते हैं तो वर्व को दो पार्ट में हमने बाटा कॉन-कॉन से पार्ट थे प्राइमरी वर्व में बाटा था ठीक है फिर इसके बा मोडल आपको बताया था 15 हमारी मोडल होती है ठिए यह मैंने आप से वर्व में बात किया था एक-एक के बारे में हमने आपको बताया हो थिक हम जो वी आपकी प्राईमरी वर्फ होती है प्राईमरीots मिलकर उर में वर्फ मिलकर जो आपका एक एक्शन एक होता है क्या होता है क्या क्ञेंट टैज्ट हुरू आपको वह क्ता है जो हमकर एक्षन करने या न करने की आप और हमारे आपके बीच और हमारे बीच उसके दोनों के बीच एक्षन जो चल रहा है उस एक्षन को किस समय किया जा रहा है उसका टाइम बताना कि ये प्रेजेंट में किया जा रहा है कि ये पास्ट में किया जा रहा है कि ये फ्यूचर में किय उसे ही हम क्या कहते हैं टेंस कहते हैं यह बात हमने आप से बात किया था ठीक अब यहां पर हमने टेंस को बाटा था आपकी जो टाइम काल में टेंस होते हैं कौन-कौन से एक प्रेजेंट में होता है एक प्रेजेंट में होता है प्रेजेंट मतलब जो आपके प्रेजेंट मे पड़ी चुका हुआ फ्यूचर जो आपके भविस में आने वाला आए वो चेज यहाँ पर होती है इसका indef की और फिएट वायां परफेक्ट वाया िसके बाद मैंने आपसे बात गया थैना को गया दोुटफिर फिर इसके बाद के यह भी फार्ट के धूक्त फीचर परफर्वक conspiracy ये आपके चारप होगे अब इनके भी चार-चारप होगे तो टोटन हमारे चंस कितने बने तो लें कितने अभी यह भी हमने आप से बात किया था तो हम पहला यहां पर लेंगे आपका प्रचेंटबिखेक नहीं से लेंगे प्रज dec decimal आभ से बात करने वाल Alright तो जैसे कि की आप काम है ten joint Pen simply लूँगा तो प्रिजेंट इंडिफिनिट में क्या होता है क्या होता है क्या लह Óग होता है वह कि वह हम यहां ने वाली आपको देने वाले हैं तो क्छिण से यह warm-up करते हैं जैसे हमने टेंस टॉपिक यहां पर बात किया और यह हमने टेंस के बारे में आपको बताया था ठीक हम इसके बाद यहां पर आते हैं यहां पर जो आपके पेर बना रहा रहा था भी मैं बता रहा था हम क्लेंटीनिवस यह प्रफेंट कॉंटीनिवस यह प्रेजेंट क्या जाते इसी में फिर तो पहला टेंस मैं उठाता हूं यहां पे प्रजेंट इंकि तो अब हम यहां पे करेंगे present indefinite tense हमारा क्या होता है तो जैसे आपने कच्छा नौ पांच में पढ़ा होगा ता है ती है ती है ते आज सब आते तो present indefinite tense कलाता है लेकिन हम यहाँ पर किसमें चलने competitive exam के दौर पर चलने तो हम उसी competitive exam के लेवल पर यहाँ पर हम present indefinite tense को पड़ेंगे न किता है यह ठी हैं यह सब हम देखने वाले яв तो पहले हम इसकी बाद करेंगा पर इसके बाद जो लिखा हुआ है आप हम उस पड़ेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर present indefinite का अगर हम simple tense मुनाते है present indefinite का तो पहले क्या आता है subject आता है affirmative फिर इसके बाद verb आता है verb में हम S और S लगाते है फिर क्या आता है object आता है यह हमारा sentence होता है अगर हम इसका negative बनाएंगे negative तो पहले subject है फिर जो helping verb आएगी do या does present की होती ही बता है तो उसके साथ not word अलग करा जाए फिर one one वी one आजाए main word उसके साथ object आजाएगा अगर question पुछने वाला होगा question तो पहले हमारी helping verb भी यूज होगी फिर subject आएगा फिर हमारी word फिर object यह हमारा present indefinite tense बनाने के structure होता ठीक है इस तरीके से आप से इसी में देख लो not वाला हो गया फिर इसी में not वाला ही तरीके so the don't वाला अब ब्रिवेशन के टाइग में ठीक है तो यह हमारा क्या हो गया formula present indefinite के tense कैसे बनते हैं यह दो कोई इसमें word में S.O.E.S. लगा कभ हमारी word singular होती कभ हमारी word plural होती यह भी हम बात करने वाले हैं यहापे तो जैसे कि कुछ हमारे subject होते हैं I, V, U, They यह subject कैसे होते हैं सभी plural होते हैं कैसे होते हैं plural होते हैं तो इनके साथ जो word आएगी present indefinite की plural word आएगी word की first from आएगी और इसके साथ अगर जब हमारे sentence negative होगा इंट्रोगेटिव होगा यह question वाला होगा तब हमारी इसके साथ helping word लगकर आएगी do आएगी फिर इसके साथ main word लगकर आएगी ठीक है यह हमारा होगया अगर हमारे he, see, it या किसी का name लिखा था राम से तो यह subject कैसे होते हैं similar होते हैं तो इनके साथ singular word लगकर आएगी वर्व में एस लगकर आएगा और इसके साथ helping word लो हमारी आएगी do या does होती है क्या होती है does होती है तो यह similar हमारी helping word does present indefinite की होगे इतनी बात आपको claim इतनी पार आपके Z लाए आपको क्या होते है similar v вп hoता है a procedure in order यह similar word अब होता future वहता है जब इसके साथ डिवर्व लगाते हैं कौन सी डिवर्व? प्रिवर्व बीवर्व हमने बताया था आपको Uz हो गया secured how дал हम हो गया वास हो गया वर्व ुटन volumes feedback बृप टब के साथ आजए सब्जयट के नां में काम करेगा अब में इसके बार के बाद जो मरी जतनी विफ भी वर्म पर जाते हैं इनके साथ आई कायabilा करेगा कैसा है पूरे यहां पर दे दिया आपको पैछानना है कि प्रजेंट का है कि यह संटन्स यहां पर देता हूं जिसे आप संटन्स को क्या करेंगे असानी से उसको पैछान लेंगे कि यह प्रेजेंट में चला कि पास्ट में चला कि फ्यूचर में चला ठीक है तो यहाँ पर आ जाते हैं उपर यहाँ पर यहाँ पर जैसे हमने लिया था अगर आप कोई regular action कर रहा है क्या कर रहा है आप किसी भी काम को daily करते हैं सुबा उटकर morning पाक आप डेली जाते हैं तो यह आपका क्या क्या हो रेगुलर एक्षन हो गया सुबा उटकर आप डेली ब्रस करते हैं तो यह क्या हुआ आपका action डेली आपके काम करते हैं तो यह किसमें बनेगा प्रजेंड इंडिफिनिट से मनेगा ठीक है ठीक है इतनी सी बात आपको और जैसे कि इर्रेगुलर आपके action अन्यमित कर होते हैं अर्थ हमारे होते हैं अर्थ के कम इन जैपान मतलब जो आपके भुकम होते हैं कभी कभार भुकम आपके आ जाते हैं तो यह कैसे अन्यमित action होते हैं अन्यमित हमारे action है तो यह भी क्या बनते हैं इसमें भी हम बनाते हैं जो आपकी habit होती है जैसे आप कोई मसाला काते है त अगर कोई आप इसमोग दुरू पान करते हैं तो आपकी वह क्या है बीट है तो यह किसमें बनेगा परेजंट इंडिफिनिटेंस मनाते हैं इतनी सी बात आपको समझ में कौन कौनसा अगर एक्षार आपकी सेम्टेंस में अंगर जब ₹ वेाप सेंटेंश को रीड करोगे अगर आपको उसमें यह पीमेहन फेल हो रहा है यह रेगुलार एक्षन अगर हो रहाए जो डेली आप काम करते हम मार्णिंग और करते हिं अपर गर मार्णिंग पीडिक अब एटेवाइग करते हैं इन अपके क्या वह इनके साथ होता है चाहिन हो ma Re利ט होगे है जैसे कोई में हैभिट है यह आपके परीट पीट हो मसालो चाहिन होता है इसके साहucky ऑदले नहीं नहीं तो इसके साहिन हो करते हैं जिसके जेसे उनिवार्शलू होती है जो आपके मतलब कर्फ़ान आपके जो होते हैं वो कभी बदले नहीं जाते हैं लिए तो इन के साथ भी क्या फिसक्राइब चैसे यूज़ता है तो मैं रिट करता हूं यहाँ जैसे कि नबर एक्षन पर लिखा हुआ I come here daily मैं daily आता हूँ मैं daily आता हूँ तो यह आपका क्यों है regular action हुगा daily सब्द से पता लग रहा है regular action है तो किस में टेंस बनेगा simple present indefinite में simple present indefinite में बनेगा ठीक है आपने इसको बताया I come here daily ठीक है बनाया आपने बट यहाँ पर देखना होगा कि I subject आपका कैसा यहाँ पर subject आप कर रहा है देखो मैं यहाँ पर लिखता हूँ I come daily I come here यहाँ पर लिख लो फिर से रप करके लिख देता हूँ I come I come here यहाँ पर daily आप यहाँ पर देखेंगे मैं daily आता हूँ तो आपके हुए एक नियमित एक्षन हुआ regular action हुआ तो हमें टेंस किसमें बनेगा यह daily सब्द जो आपका आ रहा है यहाँ पर एक मिनट daily यह आपका main important अगर सब सेंटेंस में आपको daily यह वाड़ बिल गया तो मतलब आपका regular action हो गया regular action हो गया मतलब आप डेली वो काम करते हो daily जब काम करते हो इसको तो प्रेजेंट सिंपल इंडिक्रेट में हमारा टेंस मनेगा तो आपने बना इसको क्या I come here daily ठीक बन गया बट यहाँ पर आपका केल समझना हमारे मैंने क्या बताया आई वी यू दे यह कैसे सब्जेक्ट होते है प्यूरल सब्जेक्ट होते है तो इनके साथ वर्व कैसे आएगी प्यूरल वर्व आएगी तो वर्व की क्या है गी बेस फ्रम अगर यहाँ पर I की जगा मैं लिख देता क्या ही ही लिख देता सी लिख देता इट लिख देता ही सी इट या किसी का नेम लिख देता तो यह सब्जेक्ट कैसे हो जाते है आपके सिंगलर हो जाते यह subject जो लिखे हुए यह कैसे हो जाते हैं singular हो जाते हैं तो इनके साथ जो verb आती तो verb में हम S or E S लगाते हैं क्योंकि यह simple tense बनना अभी simple है ना कि जो tense हमारा interrogative है ना कि यह negative sentence हमारा अभी आपको पता चला ना कि यह sentence हमारा question word है तब हम जो वर्व आपके आगे S or E S इसमें singular subject में यूज़ करेंगे जब I, V, U दे आगे तो इसके साथ plural word तो कम यहां पे जो लिखा हूँ यह main verb का काम करेंगे तो इनके साथ हमारी कैसी ही I verb भाई? I के साथ plural है I काम करता है क्या? Pural की तरीके भी काम करता है singular की तरीके काम करता है कैसे करता है? मैंने अभी आपको बता है I अगर viewer पे आती इनके साथ Is, R, M, R तो I subject कैसा होगा? singular होगा बाकि जितनी भी वर्वारी वर्वारी जाती है तो I के साथ Pural form में वर्वारी आएंगी इतनी सी बात आपको समझना था तो वही बात है आप आप देख सकते है यहाँ पे Irregular action Earthquakes come in Japan मतला Earthquakes आया जैपान में आया ठीक है He smokes सा आप daily smoke करते है तो आपकी habit है तो simple present independent Sun rises in the east मतला Sun rises in the east चार ओर इस्ट मत भूमता मतलब राइस करता हुगता इस्ट की ओर उखता है तो आपका ये डेली रेक्शन हो गया मतलब चार में कभी बदलेगा नहीं यह कभी आपका इसको कर दोगी इसको करते है तो इसको करते है तो हम इनको भी क्या करते है सींपल प्रेजेंटेंज मनाते है इसे पी एम संढूं से डेल नहीं शुक्त data के आपकी हेद लाइन sensing हो गई ढाते हैं तो अभी हम क्या करेंगे सिंपल प्रेजेंट यहां पर यूज करेंगे ठीक है इस तरीके के आपकी यह होते हैं इसके बाद देखेंगे आप एक तीसरा पॉइंट हमारा क्या निकट भविस में जो आप प्लान करते हैं जैसे आप अपने फ्यूट जैसे आप हैं अभी हैं त यह आपको दल्ट न यह सब सेंटेंस के जब आप रीट करोगे तो आपको पता चलेगा कि रेग्लर एक्शन है कि इर्यग्लर के हैबीट हमारा बता रहा है कि यूनिवर्सल बता ही यही निउस्पेपर हैं जा आपका इस्पूर्ट से हैं यह फिर निकट में जो आप प्ला प्रिल्बत कर संद token war तक्या के साथ है कि यह आप सब बता प्रिया थीडल यह आंपके लेंगे यह आपके लिए इस चैचर में Thai है यहीं हेलागि आते एक आप से मेंक आपके इसे लगाते हैं तो लेकिन हम वर्व में अगर एस्ट लगाएंगे तो वर्व कैसा अगर अगर मिश्च किया तो आपके देखने के लिए क्योंकि वहां पर हमने आप से वर्ग के टॉपिक में बहुत अच्छे से किलर किया था बहुत अच्छे से अगर आप वह एक बार टॉपिक पढ़ लोगे ना तो सब्जेक्ट वर एग्रिमेंट के जितने भी कौन क्वेश्चन आपके बनते एक्जाम लेवल पर जितने भी ब जैसे मारा कोशण टेग को वन लेक्ट्र में आपका फिनिश करें कितने अच्छे से वहां पर चेंदे ऑर प्रेस्टे यह परकार को डेंगे फिर मैं आगे बढ़ता हूं यहां पर देख लेंगे जैसे की कुछ सेंटेंस अपके लिए मैं इस आप लिए गलत क्यों कि हम ने sentence में बनाओंगे इसको simple present में simple structure में affirmative sentence में तो इसका structure का subject आता है यहाँ पर verb आएगी work की main for फिर object आता है does do का केल नहीं होता जब हम negative sentence होगा यह interrogative sentence होगा मतलब question mark वाद sentence होगा जब हम इसमें simple present tense में do just helping work का सघ्णका बनाते हैं तो यहाँ पर देखेंगे यहां पर कॉश्चन ओंडD लेक? यहाँ पर सिर्फ it up लगी आपके वर् लगी हो reg तो हमें स्टीक्चर मह AWAY छोब्ष का बना रहे हैं देखना है और जो समय और है सब्सक्राइब करना तो एल्पिंग वर कैसी है कि स्युग्लर डास आया फिर इसके बाद देखों में पर नहीं आया क्योंकि इसमें पहले एस और यह लगा चुकि यह सिंगल अगर में बारती जब हम इसमें एस लगा कर इसके साथ बनाते जब स्युग्लर वर्ब करते बट्टिया आप अपने पूछने के लिए कि आजाता आतब बात को नवाघक करेंसके दाने यह आप समझ लेंगे तो आई यह करें अपको आक का कॉंसेट के लिए आपको पता चलेगा है कि हमारे रेगुलर एक्षन हो रहा है कि हैबिट हो रहा है कि इरेगुलर एक्षन हो रहा है यह सब आपको पता चलेगा ठीक है तो यह आप क्या हुआ किलियर हो जाएगा ठीक इसके बाद इसमें भी कुछ हमारे वर्ड होते हैं ज अब मैं थोड़ा आगे बढ़ना चाहूँगा यहां पर पास्ट की आप यहां पर हम पास्ट सिंपल पास्ट की बात करते हैं सिंपल पास्ट पास्ट आपके क्या होता पास्ट जो अपका मतलब टाइम यह क्या होता है कि टाइम बताइगा यह अगला दिन यहाज मालो 23 है यह 22 जो आपकी डेट बीड की नहीं यह आपके 22 में जितना भी आप काम किये यह सब आपका क्या हुआ पास्ट होगा क्या हुआ पास्ट हुआ यह बात थे पास्ट की बाद तो यहां पे जो कार खतम हो चुका है हुआ पास्ट कोन्तर आपक आपके अनतर इंध्री सैंसा यह तुम ने मुझे देगा इंध्राइई यह क्या हुआ पास्ट होता है यक पास्ट की स्ट्थ्चर के क्या होता है अगर हमारा सेंटेंस फर्मेटिव है तो इसके बाद नॉट वर्ड हाएगा निगेटिव नॉट आएगा फिर इसके बाद वर्ड की इसके साथ वी वान यूज करेंगे ना कि फिर अगर हमारे question mark वाले subject होते हैं तो इस तरीके से structure होता है पहले helping वर भाएगे फिर सब्जेक्ट आगे फिर यहां पर निगेटिव वाला यूज करेंगे तो इस तरीके से हमारा होता है यह structure आप देख लेंगे सिंपल पास्ट करें ठीक है क्योंकि structure आपको पता हो जाए सिंपल अगर अफर्मेटिव तो सब्जेक्ट आएगा वर्भी वी टू फर्म अब्जेक्ट आगा अगर हमारा निगेटिव है तो इस तरीके से structure बनेगा क्योंकि structure आपको पता हो जाए कैसे हमारा सिंपल प्रेजेंट का बनता कैसे हमारा इंटोगेटिव के structure होता है कैसे हमारा निगेटिव के structure होता है यह सब आपको पता हो जाते हैं जबी आप अच्छे से एक्टिवाइट डिक्रेट इक्षण यहां पर कर पाएंगे ठीक है क्योंकि आपको पढ़ाने वाला है यह बहुत अच्छे से पढ़ाओंगा मजा आ जाएगी इसमें क्या बनाएंगे Simple present दो बनाएंगे वीकी टू फार्मूल लगांगे वर्पीट फॉर्सिंपल पाश्ट कोड़ाने प्रेजंट नहीं सिम्पल पास्ट अगर आपको सेंटेंस में नाथे । दाएた है अगर आपको मिलते तो simple आदू अगर आपको एस्टर दे मिल गया मतलब यह रही हाण सब्सक्राइब करें अगर यह अगर वाद में पास्तों आपने में सब्सक्ताइ Brat लेकिन अगर इट इस टाइम के बाद टू का प्रियोग होता है तू के बाद हम वर कि फर्स्ट प्रियोग करें इसके बाद टू आया तो टू के साथ हम वीवान लगाते तो यह वीवान लगा हुए आपे टेक लिए कि यहां पर एवरीडे आए यह प्रेजेंट को डिनोड करेगा तो हम इसके साथ भीवान लगाएंगे यह तो को मिश्टेक आप मिश्टेक किया तब क्या पता नहीं पास्ट में पास्ट में इस तरीके से आप से बता है यह आपके क्या होती है हेल्पिंग और हमने आपको पत जाली देता हूं फिर आगे बढ़ता हूं ठीक हाँ थोड़ा सा मैं यहां पर थोड़ा सा वाइट ग्लल में अब को मैंने आज क्या-क्या पढ़ाया है चैन्स के बारे में हमने बेसिग आपको वर्म अप करने के बाद हमने सिंपल प्रेजेंट इस आपको बताया है चिंप जिसे यहा पे यह आपका present हो गया है indefinite तो present indefinite का अगर simple nuevo x है तो main verb के साथ हम main verb के साथ s और ys लगते हैं अगर हमारा subject कैसा है सिंगलार कैसा हैкив concept सब्सक्राइब के साथ हम क्या करते हैं WOR की base-form रखते है s और ys नहीं लगते है been present definite में अगर present indefinite की बात करता हूँ sentence हमारा negative है या interrogative है तब हमारा क्या बनेगा तब इसकी present indefinite tense की helping work क्या होती है आपे देखेंगे do होती है does होती है क्या होती है do है और does होती है do का बाती है plural subject के साथ does का बाती है similar subject के साथ अगर जब J आ जाएंगी तब हम main work में S और Yes कभी भी नहीं लगाते है इतने सी बात आपको दानग ठीक है इतने सी बात आपको clear होती है अब इसी में बात कर लेता हूँ present continuous present continuous की कौन कौन से हमारी helping work होती है is होती है r होती है m होती है is का बात है similar subject के साथ r का बाती है plural subject के साथ but m का बाती आई के साथ m आएगा i जब भी आएगा तो इसके साथ m आएगा अगर present continuous tense में आगर आई है तो इसके साथ m का यूज़ करेंगे is और r का यूज़ नहीं करेंगे ये भी आपको clear हो गया present continuous होगे present perfect अब बात करेंगे प्रेजन पर्फेक्ट की present perfect की helping work क्या होती है has होती है have होती है क्या होती है has होती है इनके साथ जो work main work आती है ना तो वो कैसे आती with three form आती क्या आती work की third form आती ठीक ये भी clear present perfect continuous tense की बात करता हूँ इसकी helping work क्या होती है ये भी मैं आपको clear करते हूँ present perfect continuous की helping work क्या होती है has have has have plus been pure ing ये क्या होती है present perfect continuous की helping work होती है has का बात है singular subject के साथ have का बात है pure subject के साथ ठीक इतनी जिवात के लिए रोगे अब आपके present पूरे helping work हमने बताया ठीक है अब मैं पास्ट की बात करता हूँ past ये क्या लिका past indefinite की past indefinite की simple tense है तो v2 form आएगी अगर into get to negative आएगी तो did form आएगी did के साथ work की base form आती है ठीक है did ms आई singular subject होचा pure load did सब के साथ same ही आता है बराबर आता है इस नहीं होते है है ठीक है अप्व इतने सी बात के लिए अब यहां पर past continuous की बात करता हूँ क्या past continuous की helping work क्या होते है past continuous की helping work यह होती है was या work was या work होती है वास का बात है similar subject के साथ वर का बात है सब्सक्राइब करें आजके साथ हैं तो पाइस्ट अ गॉगा पास्ट पर फफेक्ट हुगे पस्ट न करने पाश्ट के क्या होती है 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 इसके साथ रिभी जियर अती है मैंने ठाल फ्राम थे टीक है है ध किसके साथ इसंग्लर सब्येड विञा लो बराबार रज़ा अग पास्ट परफेक्ट गॉंटु Ke initiatives का फ्लेस वार की थर्ट फ्रम यह क्या होते है पर्षट परफ सेक्वेड रोनी का इसके बार हम फीचर की बात करते हैं कि फीचर इनदेखेंट की क्या होते हिविल ऑसनेहल होती है अ धुच्छ console कउन्टेव से ए ah पूच्छ उतल nurgonивается व्लbil पर बिल्बी चैल बी क्या होती है फुचर पर्फेक्ट गया होती है विल है फॉर सैल है पी इसके बाद फूचर पर्फेक्ट कांटिनरस के बते है विल है पी अब है अब यह अब यह सभी की टेंस की क्या होगी है अब हम क्या करेंगे इसको अच्छे से पढ़ाएंगे यह आपको मैंने थोड़ा आपको बेसिक जान करेंगे थी मतलब आपको हेल्पिंग और पता होनी चाहिए सभी टेंस की जभी मैंने आपको आज हेल्पिंग और सभी क्लियर कर देंगे ठीक है और हमारे दो टेंस आपके कंप्लीट और प्रेजंट और पास्ट अब हम फ्यूचर की बात करेंगे ठीक है तो अगले लेक्चर हमारा वेट बहुत अच्छे कॉंसेप्ट करेंगे फीचर के हो जाएंगे फिर इसके बाद प्रेजंट कॉंटिनिवस की बात करेंगे फिर प्रेजंट की बात करेंगे फिर प्रफेक्ट की बात करेंगे फिर प्रफेक्ट कॉंटिनिवस पास्ट कॉंटिनिवस पास्ट कॉंटिनिवस की तो आप अच्छे से पेशन्स रखके बनाए रखके और आपको हमारा अच्छा लग रहा है तो शेयर करना अगर हमारे आपको गैंकर चैनल यूटूब पे नहीं है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने फटाबर क्योंकि इसी प्रकार बैक टू बैक इंग्लिस की क्लास आ आपको कराने वाला हूं बिल्कुल धमाकेदार सोट से वीडियो होगे जिसमें से आपको टाइम भी बिले का क्वेशन पढ़ने के लिए फिर उसका अंसर आप कमेंट बॉक्स में हमारे वोक्त कर देंगे बहुत अच्छा मैं वहापे वोक्त करने वाला हूं बहुत गजब तो अपना सेशन आज कहां में इंटर करते हैं अगर हमारे प्लेट फॉर्म प्लेस्टोर से अगर आपने अपको गयन तक डाउनलोड रही किया तो डिस्क्रेशन बॉक्स में जाए हूं वहाँ पर हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक है वाट्सप गुरूप का लिंक करेंट अफ एयर आपके लिए 20 स्टार्ट होने वाली है आप हर सारे सब्जेक्ट यहां पर स्टार्ट होने वाले बहुत गजब की तयारी आपके होने वाली है तो अगर आप मारे चैनल पर नहीं तो चैनल को ज़रूर सब्स्राइब कर लेना तो आज की सिसन अपने हिंड क एंट जान सौल्जा